दोस्तों, इस वीडियो में HDFC defence fund को मैं कंपेयर करने वाला हूं। बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर मुझे defence sector में इन्वेस्ट करना है और मोतीलाल ओसवाल का इसी सेक्टर से रिलेटेड एक nfo भी आने वाला है, इसीलिए बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप एक बार अपना ओपिनियन दीजिए कि जो नया nfo आ रहा है उसमें निवेश करना चाहिए या इस फंड में HDFC defence fund में निवेश करना चाहिए। वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप इस सेक्टर में निवेश करने वाले हैं तो इस सेक्टर में ग्रोथ क्या रहने वाला है और अभी वैल्यूएशन भी देखेंगे, क्योंकि अभी मालूम है ना कि डिफेंस वाले जितने स्टॉक हैं बढ़ बढ़ के सिक्सर लगा रहे हैं। कोई डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न्स दिया है एक साल में, तो कोई दो सौ, तो कोई ढाई सौ। तो इस पे भी नजर डालेंगे। HDFC defence fund में हम इन्वेस्ट करें या नया जो nfo आ रहा है उसमें निवेश करें, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और हिस्ट्री में ऐसा देखा गया है कि जब भी nfo आते हैं, कब आते हैं? जब मार्केट में तेजी आती है तब उससे रिलेटेड एएमसी कंपनी वाले nfo लेके आते हैं। जब मार्केट में तेजी होती है तो आपको मालूम है ना आईपीओ आते हैं, और अभी मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है, तो इस पे भी मैं आपको बताने वाला हूं। आपको बहुत सारे लोग पॉजिटिव चीजें बताएंगे, लेकिन मेरा फर्ज है कि आपको पॉजिटिव चीजें भी बताऊं और निगेटिव चीजें भी बताऊं, ताकि आप करेक्ट वे में इन्वेस्टिंग कर सकें। उसके बाद से देखेंगे कि निफ्टी इंडिया जो डिफेंस इंडेक्स है, अभी इंडिया में इकलौता HDFC defence fund है, लेकिन HDFC defence fund अपने इंडेक्स को बीट नहीं कर पाया, नहीं थ्री मंथ्स में, नहीं सिक्स मंथ में, नहीं वन ईयर में। हाँ, एक साल में सौ परसेंट से ज्यादा रिटर्न्स निकाल के दिया है, लेकिन अपने इंडेक्स को बीट नहीं कर पाया है। वो भी मैं आपको बताऊंगा। रिस्क क्या है इस कैटेगरी में वो भी बताऊंगा। थ्री इयर्स का टारगेट देखेंगे कि अगर आप इस स्कीम में निवेश कर रहे हैं तो ये फंड में क्या ग्रोथ है, क्या अपॉर्चुनिटी है, कब तक निवेश करना चाहिए वो भी बताऊंगा। और ये फंड किसके लिए सही है और किसके लिए सही नहीं है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद से लास्ट में देखेंगे कि HDFC defence fund में निवेश करना सही है या नहीं है। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले हम ग्रोथ पे डिस्कशन कर लेते हैं, उसके बाद से हम लोग HDFC defence fund पे बात करेंगे। HDFC index fund को जब मैं कंपेयर करूंगा तो इसी के साथ साथ जो nfo आ रहा है उस पे भी मैं बात करूंगा। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, आधा अधूरी बातें सुनेंगे फिर गलत डिसीजन लेंगे, फिर गलत डिसीजन लेंगे तो फिर पैसा नहीं बना पाएंगे। तो जल्दी से एक बार हम लोग सेक्टर देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ग्लोबल बात कर रहा हूं भैया, ग्लोबल मिलिट्री अगर हम एक्सपेंडिचर देखें तो ये बढ़ ही रहा है। क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि जियोपॉलिटिकल इशू चल रही है और अभी वर्ल्ड में दो कंट्री में अभी फाइट चल रही है, इजराइल रसिया यूक्रेन चल ही रहा है, एक डेढ़ साल से ज्यादा हो गया। और देख सकते हैं कि तीन चार महीने में यूएसए में इलेक्शन है, तो अगर ट्रंप बाबू जीत के आते हैं तो इन्होंने क्या बोला है नाटो वाले हमको पैसा चाहिए, अब ऐसा नहीं है कि अब मैं तुम्हारा कर्जा नहीं खाया है कि मैं तुम्हारा कंट्री को प्रोटेक्ट करूंगा। तो अब जितने भी कंट्री हैं यूरोप में वो भी सोच रहे हैं कि भैया एक काम करते हैं, जो भी हमारी जीडीपी है उसका एक से दो परसेंट पैसा बचा के और डिफेंस पे खर्चा करते हैं, नहीं तो कल को ये ट्रंप बाबू आ जाएंगे तो इनका क्या भरोसा। तो defence sector में अपॉर्चुनिटी तो बहुत है। तो छोटे बड़े जितने भी अब कंट्री हैं वो लोग भी अपने पैर पे खड़ा होना चाहते हैं, ना कि यूएसए के भरोसे रहना चाहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं वर्ल्ड लार्जेस्ट जो डिफेंस में स्पेंडर है, सबसे ज्यादा यूएसए है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद से चाइना, उसके बाद से रसिया और फोर्थ पे है इंडिया और फिफ्थ पे है सऊदी अरबिया। देख सकते हैं फोर्थ स्थान पे है हम लोग। एक बार हम लोग इंडिया का जो डिफेंस बजट है उसको भी देख लेते हैं। तो देख सकते हैं जब इंडिया की गवर्नमेंट 2014 में आई तो उस समय जो बजट था defence sector का 2.29 लाख करोड़ था और अभी देख सकते हैं ये बजट बढ़कर हो गया है 6.2 लाख करोड़ और आने वाले दिनों में बजट है। फिर यहाँ पे गवर्नमेंट अपना बजट बढ़ा सकती है क्योंकि गवर्नमेंट का फोकस है मैन्युफैक्चरिंग में, मेक इन इंडिया में। तो अगर यहाँ पे बजट एलोकेशन बढ़ेगा तो जो कंपनियां धमाल मचा रही हैं एक डेढ़ साल से वो धमाल मचाएंगी। अगला जो हम बात करें इंडिया मेजर इंपोर्ट पार्टनर की अगर हम बात करें तो सबको मालूम है कि फर्स्ट पे आपका रसिया है, यहाँ पे देख सकते हैं 36% यहाँ पे हम लोग इंपोर्ट करते हैं डिफेंस में। दूसरे पे फ्रांस है 33% और तीसरे पे है यूएसए 13%। यहाँ पे देख सकते हो रसिया बाबू, फ्रांस और यूएसए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इंडिया की गवर्नमेंट फोकस कर रही है कि जो यहाँ पे रसिया और फ्रांस से डिफेंस में हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं इसको कम करा जाए और मेक इन इंडिया को बढ़ाया जाए। इसलिए तो देख सकते हैं कि एक दो साल से आपको इस सेक्टर में बेहतरीन रिटर्न्स देखने को मिल रहा है। वहीं पे अगर हम अपॉर्चुनिटी की बात करें तो इंडिया डिफेंस प्लेयर में देख सकते हैं एफ वाई 2014 से देखें तो इसमें शानदार हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है। डिफेंस एक्सपोर्ट हम लोगों ने करा है, इसमें जो है लास्ट फाइव ईयर में 334% का जंप देखने को मिल रहा है, जिसमें 75 कंट्री को हम लोग यहाँ पे एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो इस सेक्टर में अपॉर्चुनिटी बहुत है। तो एक बात तो क्लियर हो गया कि इस सेक्टर में ग्रोथ है नो डाउट, और बजट हर साल बढ़ रहा है तो बजट बढ़ेगा और गवर्नमेंट भी फोकस कर रही है, तो ये सेक्टर देखिए आने वाले दिनों में भी अच्छा करेगा ही करेगा। अब हम जल्दी से HDFC defence fund को एनालाइज कर लेते हैं। तो पहले हम देखेंगे कैटेगरी। तो ये थीमेटिक फंड है, सेक्टोरियल फंड है, और आप सबको मालूम है कि सेक्टोरियल थीमेटिक फंड में रिस्क ज़्यादा होता है क्योंकि आपका जो पैसा है एक सेक्टर में निवेश होता है। आगे बढ़ते हैं, अभी इस फंड को एक साल ही हुए हैं, देख सकते हैं यहाँ पे कि 19 मई 2023 को HDFC कंपनी ने इस फंड को लॉन्च करा था। वहीं पे अगर हम फंड साइज की बात करें एयूएम की, तो 3233 करोड़ इसका फंड साइज है। वहीं पे अगर हम इसका रिटर्न्स देखें, रिटर्न्स देखिए थ्री मंथ्स में 48.47% का रिटर्न्स दिया है, लेकिन इसके बेंचमार्क ने थ्री मंथ्स में 52% का रिटर्न्स दिया है और इस फंड ने सिक्स मंथ्स में 55.37% का रिटर्न्स दिया है और इसके इंडेक्स ने 69% का रिटर्न्स दिया है। देखते जाइए, वन ईयर में इस फंड ने 131% का रिटर्न्स दिया है, शानदार। लेकिन इसके बेंचमार्क ने 155% का रिटर्न्स दिया है। तो देख सकते हैं कि ये फंड आपको रिटर्न्स निकाल के दे रहा है, लेकिन अपने बेंचमार्क को ना ही थ्री मंथ्स में, ना ही सिक्स मंथ में, ना ही वन ईयर में बीट कर पाया है। तो इससे आपको क्या अंदाजा लग रहा है कि अभी इस सेक्टर में एक डेढ़ साल से तेजी देखने को मिल रही है, इसीलिए आपको इस फंड में भी तेजी देखने को मिल रही है। एक बार हम देखते हैं एक्सपेंस रेशियो, तो इस फंड का जो एक्सपेंस रेशियो है 0.74% है। एग्जिट लोड की बात करें तो 1% पेनल्टी है अगर आप एक साल के अंदर इस फंड से एग्जिट करते हैं। वहीं पे अगर हम लॉक इन की बात करें तो इस फंड में लॉक इन नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं benchmark. Yes, Nifty India defence TRI इसका बेंचमार्क है। रिस्क की बात करें तो रिस्क इसमें यहाँ पे नहीं, रिस्क यहाँ पे होना चाहिए, हाई रिस्क है, वेरी हाई रिस्क है इस फंड में, क्योंकि आपका पैसा एक ही सेक्टर में निवेश हो रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं, ध्यान से देखिए कैसे मैं रिस्क बोल रहा हूं। ये देखिए यहाँ पे 3 जून को एग्जिट पोल आया था, तो HDFC index fund का जो एनएवी थी आपकी 22.92 के आसपास थी, अराउंड 23 के आसपास थी, राइट। लेकिन अगले ही दिन जिस दिन रिजल्ट आया लोकसभा का, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एनएवी यहाँ पे नाइनटीन, 19.52 हो गई। एक दिन में यहाँ पे देख सकते हैं कि 23 से 19.52 हो गया, तो एनएवी यहाँ पे 2-3 भी नीचे आ रही है, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे करेक्शन माना जाएगा। इसीलिए यहाँ पे देख सकते हैं क्योंकि आपका पैसा एक ही सेक्टर में निवेश हो रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मार्केट में करेक्शन आया तो यहाँ पे गिरावट भी आपको देखने को मिल रही है। तो वहीं पे अगर हम स्टैंडर्ड डेविएशन देखें तो 25.56 इसका स्टैंडर्ड डेविएशन है। बीटा देख सकते हैं 1.08 है, तो जिस भी फंड की बीटा वैल्यू एक से ज्यादा है वो थोड़ा हाई वोलेटाइल होता है, तो देख सकते हैं कि वोलेटिलिटी तो रहेगी रहेगी। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो आप 100 से SIP शुरू कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम एसेट एलोकेशन की बात करें तो इस फंड में देख सकते हैं 51% पैसा आपका लार्ज कैप कंपनियों में निवेश हो रहा है। मिड साइज वाली जो कंपनी है उनमें 7.52% इन्वेस्ट हो रहा है और स्मॉल कैप में 40.23%। तो देख सकते हैं कि इस फंड में अच्छा कॉम्बिनेशन है, लार्ज में भी कुछ है, कुछ स्मॉल में भी है और कुछ मिड में भी है। वहीं पे अगर हम टॉप 10 होल्डिंग की बात करें तो देख सकते हैं सबसे ज्यादा वेटेज इन्होंने HAL में ले रखा है, यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट इन्होंने जो खरीदारी करी थी 30 जून 2023 को, और वहां से देख सकते हैं कि अकेले ये कंपनी 189% का रिटर्न्स दिया है, देख सकते हो। सबसे ज्यादा वेटेज HAL का है 22.04, उसके बाद से भारत इलेक्ट्रॉनिक में है 21.72, और इन्होंने 30 जून को इसमें खरीदारी करी थी और वहां से देख सकते हैं कि 150% से ज्यादा का रिटर्न्स निकाल के दिया है। फिर से एक्स्ट्रा देख सकते हो 192% का रिटर्न्स दिया है जब इन्होंने बाई करा था। उसके बाद से ये देखिए प्रीमियर एक्सप्लोसिव 752% का रिटर्न्स दिया है एक साल में, देख सकते हो आप। वहीं पे अगर हम सोलर इंडस्ट्री की बात करें, सॉलिड कंपनी है, इसने भी एक साल में 164% का रिटर्न्स दिया है। ये कब का रिटर्न्स है? जब एएमसी कंपनी का जो फंड मैनेजर है उन्होंने बाई करा। यहाँ पे डेट देख सकते हैं जब इन्होंने बाई करा था 30 जून को, ये सब बाई करा था कुछ जुलाई में, और वहां से ये स्टॉक 200, 150, 700% से ज्यादा का रिटर्न्स निकाल के दिए हैं। कुछ यहाँ पे 77, कुछ 57। तो देख सकते हैं कि इस फंड में जितने भी स्टॉक हैं एक डेढ़ साल से धमाल मचा रहे हैं, इसीलिए आपको एक साल में इस फंड ने 130% का रिटर्न्स निकाल के दिया है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं वैल्यूएशन। तो अभी देख सकते हैं कि अभी 58.72 पी के मल्टीपल पर इस फंड का वैल्यूएशन है। तो जो एक स्मार्ट इन्वेस्टर है वो क्या करता है बताइए? ये देखिए मार्केट यहाँ पे, यहाँ पे निवेश करे, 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 और जब मार्केट एक्सपेंसिव हो जाए तो अपना इन्वेस्टमेंट यहाँ पे होल्ड कर देना चाहिए, कम कर देना चाहिए और मार्केट में करेक्शन का वेट करना चाहिए। लेकिन अगर आपने ऑलरेडी बहुत सारे mutual fund का पोर्टफोलियो क्रिएट कर रखा है और आप इस थीम में निवेश करना चाह रहे हैं sip के थ्रू, तो बिल्कुल आप बिंदास होकर sip कर सकते हैं, उसमें कुछ इशू नहीं है। लेकिन लमसम करना है तो उसके लिए थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी दौड़ लगा चुका है। देख सकते हैं कि 58 के आसपास इसका वैल्यूएशन है, तो लमसम करने के लिए वेट करना चाहिए। sip करना है बिंदास कर सकते हैं, sip में कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने सेक्टर ग्रोथ आपको मैंने दिखा दिया कि इस सेक्टर में देखिए ग्रोथ तो रहेगा ही रहेगा। वैल्यूएशन की बात करें तो अभी इसमें वैल्यूएशन रिच है, लेकिन अगर आप sip के थ्रू निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो बिल्कुल निवेश कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। क्योंकि sip में अभी जैसे मान लीजिए कि अभी 58 पी के मल्टीपल पर मिल रहा है, लेकिन किसी कारणवश मार्केट में गिरावट आएगी तो आपकी एनएवी भी तो यहाँ पे सस्ते में मिलेगी, तो यहाँ पे आपका एनएवी एवरेज आउट हो जाएगी। तो वैल्यूएशन में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और sip के थ्रू निवेश कर रहे हैं तो निवेश कर सकते हैं, राइट। वहीं पे अगर हम एचडीएफसी फंड में निवेश करें या nfo में निवेश करें तो मेरा मानना तो यह है कि ऑलरेडी इस सेक्टर से एक फंड चल रहा है तो HDFC defence fund में आप निवेश करिए, वो आपके लिए सही रहेगा। nfo में ज़्यादातर मैं लोगों को सजेशन देता हूं कि nfo एक बार लिस्ट होने दीजिए, उसके बाद निवेश करना है तो करिए, नहीं तो जो ऑलरेडी फंड है उसमें निवेश करिए, वो आपके लिए सही रहेगा। ये टोटली डिपेंड करता है आप पे, मेरे तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन मैं ज़्यादातर जो नए nfo होते हैं उनको अवॉइड ही करता हूँ। अब हम बात करते हैं nfo। तो देखो हिस्ट्री में ऐसा देखा गया है कि जब भी मार्केट में रैली आती है तभी एएमसी कंपनियों को भी याद आता है कि चलो भैया nfo लेके आते हैं, और nfo लेके आएंगे तो एएमसी कंपनी तो बिजनेस के लिए बैठी है। और अभी मार्केट में बहुत नॉइज है कि डिफेंस डिफेंस डिफेंस। कल देख सकते हैं डिफेंस में सारी कंपनियां कोई पाँच परसेंट, कोई दस परसेंट, कोई बीस परसेंट का रैली दिखा रही हैं। तो अभी सबको मोटिवेशन आ रहा है कि चलो भैया डिफेंस में ही निवेश करना है। तो जो एक स्मार्ट इन्वेस्टर है वो क्या करेगा बताइए? सेक्टर अच्छा है नो डाउट, लेकिन अभी इन्वेस्टमेंट कम करेगा और जब गिरावट आएगा और भी तो सेक्टर हैं यार, वहां भी आप निवेश कर सकते हैं। तो जहां सस्ता है वहां पे निवेश करेंगे तो उसमें रिस्क आपका मॉडरेट हो जाता है, लेकिन जो ऑलरेडी हाई है और वहां पे निवेश करेंगे तो उसमें आपका जो रिटर्न्स की प्रोबेबिलिटी है थोड़ा कम हो जाती है। तो जो एक स्मार्ट इन्वेस्टर है वो क्या करता है, सस्ता खरीदता है और समय देता है, और आप तो समय देने वाले इन्वेस्टर है ही। तो बहुत सारी एएमसी कंपनियां इसी का फायदा उठाती हैं कि चलो भैया सारे लोग डिफेंस में इंटरेस्ट ले रहे हैं, चलो एक फंड लॉन्च कर देते हैं, अपना बिजनेस भी चलता रहेगा। तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा। आगे बढ़ते हैं रिस्क की। तो यस, इसमें रिस्क आपका हाई रहेगा क्योंकि आपका पैसा एक ही सेक्टर में निवेश हो रहा है। थ्री इयर्स का टारगेट अगर हम देखें तो अगर यही गवर्नमेंट पावर में रहती है, अभी तो आपको मालूम है कि मिली जुली सरकार है, तो अभी मुझे लग रहा है कि बिहार में इलेक्शन हो जाएगा विधानसभा का, तो फिर से आपको थोड़ा सा मार्केट में हलचल देखने को मिलेगी। लेकिन अगर आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन लॉन्ग टर्म है तो बिल्कुल आप निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। अब हम बात करते हैं not for you. जैसे अगर आपके पास दो हज़ार या चार हज़ार या पाँच हज़ार SIP अमाउंट है, आप mutual fund में निवेश करते हैं, तो आप अलग कैटेगरी वाले mutual fund में निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि उन सारे mutual fund में आपका पैसा डाइवर्सिफाइड है, अलग-अलग सेक्टर में निवेश होता है। तो सेक्टर फंड में उनको निवेश करना चाहिए जिन्होंने ऑलरेडी अलग-अलग mutual fund स्कीम में निवेश कर रखा है, और रिस्क तो देखना ही देखना है। तो अब हम बात करते हैं कि इन्वेस्ट करें या अभी अवॉइड करें। तो यस, SIP करने के लिए जैसा मैं आपको ऑलवेज बोलता हूं कि मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है। अगर आपको इस सेक्टर में निवेश करना है तो HDFC defence fund में SIP के थ्रू निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं, वो आपके लिए सही रहेगा, लेकिन रिस्क ले सकते हैं। Goal investment horizon long term है तो, और ऑलरेडी आपने अलग-अलग mutual fund में निवेश किया है तो, लेकिन अलग-अलग mutual fund में निवेश नहीं किया है तो इस फंड में भी निवेश मत करिएगा, क्योंकि इस फंड में नॉइज भी है और रिस्क भी है, क्योंकि पूरा पैसा एक ही सेक्टर में निवेश होता है। तो ये रहा मेरा ओपिनियन, पॉजिटिव और नेगेटिव मैंने दोनों बता दिया। अब डिसीजन लेना आपका काम है। ये वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। Thank you.